तो भाई Cosmic Byte is finally back in action. बहुत टाइम से इनके प्रोडक्ट लॉन्च नहीं हो रहे थे और इन्होंने कहा भाई साहब एक साथ ही कर देंगे। मुझे कमेंट सेक्शन से पता लगा कि भैया keyboard लॉन्च हो गया, कुछ पता नहीं इन्होंने ईयरफोन और कंट्रोलर पता नहीं क्या क्या। मैंने सर्च करा, मैंने कहा ओहो ओके, वैसे बजट मसाला बहुत दिन से नहीं आया था और Cosmic Byte तो बजट के नाम पे एकदम फुल पावर वाला मामला कर देता। तो मैंने इनका keyboard मंगा लिया, trinity करके इसका मॉडल है और ये Wired Wireless दोनों में है, ट्राई मोड कनेक्टिविटी है, मैकेनिकल है, डिफरेंट स्विच ऑप्शंस भी यहाँ पे मिल जाएंगे। और मैं मैकेनिकल कह रहा था, बेसिकली ये optical switches के साथ आते हैं एंड जिस प्राइस पॉइंट पर इन्होंने लॉन्च करे हैं लाइक थर्टी फोर हंड्रेड रुपीज में जो Wired वाला वेरिएंट है एंड फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज का Wireless वेरिएंट है optical switches के साथ। इस टाइम पे जो मैं keyboard देख पा रहा हूं अमेज़न पे, सिर्फ और सिर्फ रेजर का keyboard है, साढ़े छह सात हजार रुपए के आसपास एंड इतने कम प्राइस पॉइंट पे optical switches. Optical switches के बारे में सारी चीजें मैं आगे शेयर करूंगा वैसे।
Match found.
तो यहाँ पे वैसे ही बॉक्स मिल जाएगा जैसे Cosmic Byte का होता है, येलो एंड ब्लैक, और इसके अंदर से हमारे को एक्स्ट्रा Switches मिल जाते हैं, एक डोंगल मिल जाएगी Wireless कनेक्टिविटी के लिए, और यहाँ पे की पुलर और स्विच पुलर मिल जाएगा, डिटैचेबल केबल मिलेगी type A to type C वाली, और एक मिल जाएगी यूजर मैनुअल, और यहाँ पे सारे शॉर्टकट्स वगैरह दे रखे हैं जो जो आप कर पाओगे keyboard पे। और फाइनली ये आ जाता है हमारा keyboard, और यहाँ पे सिर्फ ब्लैक कलर में अवेलेबल है, कोई और कलर ऑप्शन नहीं है। वैसे मेरे को था व्हाइट में भी अगर निकाल देते तो और बढ़िया चीज हो जाती, व्हाइट थीम्ड सेटअप वालों के लिए। और यहाँ पे जो दूसरा बॉक्स है ये Wired वाला मंगाया था मैंने। Wired वाले के अंदर कुछ ऐसा डिफरेंट नहीं है, बस यहाँ पे हमारे को सेम एक्सेसरीज वगैरह मिल जाएंगी, केबल भी इसके अंदर डिटैचेबल वाली है, सब कुछ सेम है, बस इसके अंदर हमारे को Battery नहीं मिलती, बस ये Wired कनेक्शन के साथ ही चलेगा, बाकी और कुछ डिफरेंट नहीं है। और हाँ, एक मेरा ब्रांड के लिए सजेशन है, जो ये Wireless वाली डोंगल है ना, इसके अंदर ना कोई भी नाम या ब्रांड का मॉडल लिख दे, जैसे trinity लिख सकते हैं या सीबीजी के जो भी मॉडल होता है वो लिख दे, क्योंकि अगर बंदे के पास एक से ज्यादा Wireless डिवाइसेस हैं और इस तरीके की डोंगल ना यूजुअली हर कोई ब्रांड देता है विदाउट एनी ब्रांडिंग या कुछ मॉडल की प्रिंटिंग हो, तो वो होने से स्टैंड आउट हो जाएगा कि हाँ भाई ये मेरे ही डिवाइस की डोंगल है, समझ गया ना मतलब। और भाई सबसे पहले बात कर लेते हैं बिल्ड क्वालिटी को लेकर, तो यहाँ पे सॉलिड बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे मिलती है। यहाँ पे keyboard का जो पॉलीकार्बोनेट है वो अच्छा खासा यूज हो रखा है, और ये ना एलिवेटेड डिजाइन में ही है, यहाँ पे नीचे से लेके ऊपर तक एलिवेशन जा रहा है। एंड यहाँ पे हमारे को डिफरेंट लेवल्स भी मिलेंगे, एक छोटा एलिवेशन का क्लिप मिलता है और एक बड़ा वाला मिलता है, तो अपने हिसाब से आप और ज्यादा इसको एडजस्ट कर पाओगे। और ये एरिया मेरे को अच्छा लगा वायर मैनेजमेंट के लिए, भाई जिनको थोड़ा ओसीडी वाला हिसाब किताब है ना भैया, मुझे वायर एकदम बिल्कुल क्लीन वाला सेटअप चाहिए, तो यहाँ पे सामने वायर लगा के लेफ्ट से निकालनी हो, राइट से निकालनी हो, सामने से निकालनी हो, अपने सेटअप के हिसाब से, आपका पीसी इधर है इधर है, लैपटॉप जैसे भी है, उसके हिसाब से क्लीन सेटअप कर पाओगे। A good move. और नीचे यहाँ पे रबर पैडिंग मिल जाएगी फॉर द ग्रिप। और जैसे कि हमारा टेन कीलेस वाला keyboard है, बस नमपैड नहीं होता इनके अंदर, उसके अलावा सारी इंपॉर्टेंट कीज होती हैं। और एक सिक्सटी परसेंट वाला होता है वो इससे भी छोटे होते हैं, वो डेडिकेटेडली ई स्पोर्ट्स गेमर्स को या जिनको ज्यादा टेबल पे ऐसे मतलब खाली खाली हिसाब किताब चाहिए, इधर उधर की ज्यादा टाइपिंग नहीं है, कोई हिसाब किताब नहीं है, तो वो लोग वो वाला लेते हैं। और एक वन जीरो फोर कीज लेआउट आता है जिसके अंदर हमारे को नमपैड भी मिलता है। एंड एक इनका शायद फुल साइज वाला भी लॉन्च हुआ है, I think वो भी मैंने मंगाया होगा, तो उसका भी रिव्यू ड्रॉप कर देंगे। और यहाँ पे ऊपर फंक्शन कीज के ऊपर हमारे को एक्स्ट्रा ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे म्यूजिक वगैरह की कीज हो गई, म्यूट अनम्यूट हो गया। और यहाँ पे जो की कैप्स हैं वो डबल शॉट वाले हैं, यानी कि एंटी फेड, लंबे टाइम तक आप यूज भी करोगे कुछ भी इसके अंदर से मिटेगा नहीं, ऐसा ब्रांड का कहना है। मैं इतना ज्यादा भी यूज नहीं कर रहा, ऑब्वियसली रिव्यू देना था आपको, तो साल दो साल बाद कोई ये वीडियो देख रहा होगा तो कमेंट करना कि भैया मेरा नहीं मिटा। और यहाँ पे अगर कीज की स्टेबलाइजेशन की बात करें तो यहाँ पे हमारे को डिसेंट मिलती है, मतलब बहुत ही ज्यादा स्टेबल कीज नहीं है। अगर आप देखोगे ना मूव करके तो यहाँ पे हमारे को हल्की हल्की मूवमेंट मिलती है, बट उसकी वजह से ना Experience में मेरे को ऐसा कोई इशू नहीं हुआ। Experience के बारे में भी आगे बात करेंगे। एंड बात करते हैं अगर Switches की, तो भाई optical switches के साथ ही आते हैं। optical switches मतलब ये भी mechanical switches ही है, मतलब जो खटर खटर वाला keyboard होता है, मतलब ये ट्रेडिशनल mechanical switches से डिफरेंट होते हैं। ये बेसिकली gaming के लिए ज्यादा बेटर होते हैं, ज्यादा ड्यूरेबल होते हैं, लंबे टाइम में मतलब खराब नहीं होते जल्दी से, और अनइंटेंडेड की प्रेसेस होते हैं ना हमारे, वो इसके अंदर काफी कम होंगे। एंड यहाँ पे जो रिस्पॉन्सिवनेस है keyboard की वो हमारे को बेटर मिलती है, प्लस लेटेंसी कम होती है as compare to traditional mechanical switches. और ये जो हमारे पास keyboard है blue Switches के अंदर है, इसके अंदर आपको red और brown स्विच के ऑप्शन भी मिल जाएंगे। और जिसको ये नहीं पता कि ये red brown blue क्या है, वैसे मैं काफी वीडियोस में बता चुका हूँ। Blue Switches होते हैं भैया फुल खटर खटर मामला, जो मेरे को थोड़ा ज्यादा पर्सनली पसंद है, एकदम बढ़िया लाउड एंड क्लिकी साउंड होती है। Red जो होते हैं हमारे लीनियर Switches होते हैं, उसके अंदर कोई बंप नहीं होता और कोई भी क्लिकी साउंड नहीं होती, तो red हमारे बिल्कुल ही साइलेंट होते हैं। लेकिन अगर brown स्विच की बात करते हैं, क्लिकी साउंड तो उसके अंदर भी नहीं है, लेकिन उसके अंदर टैक्टाइल बंप होता है, तो उसके अंदर हमारे को थोड़ी सी लाउडनेस मिल सकती है अगर हम तेज तेज टाइप करेंगे या तेज से दबाएंगे। Blue में तो बहुत ही ज्यादा आवाज आएगी। एंड अगर यूज केसेस की बात करें तो ऑनलाइन बहुत सारी इंफॉर्मेशन है keyboard को लेकर कि भैया ये करना तो red लो, ये करना तो brown लो, blue लो, ऐसे करके। मैंने पर्सनली सारा यूज करके देखे, इतना ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ता। माइनर माइनर सा थोड़ा डिफरेंस होता है कि हाँ थोड़ा दबाने में कुछ अलग फील आ रही है, किसी के थोड़ा रिस्पॉन्सिवनेस ज्यादा होती है, थोड़े कोई कम होता है, ऊपर नीचे उन्नीस बीस होता है। वैसे ज्यादा आपकी gaming पे या डे टू डे टास्क पे इतना इंपैक्ट नहीं आएगा। और हाँ, जो मेजर फिजिकल चेंज है ऑप्टिकल और मैकेनिकल स्विच का, ये मैकेनिकल वाला है। इसके अंदर हमारे को पिन्स मिलती है, जो पिन हमारे डेडिकेटेडली मदरबोर्ड में जाके अटैच हो जाती है। और ऑप्टिकल स्विच आप देख सकते हो यहाँ पे कोई भी कनेक्शन के लिए भाई कोई भी मेटल वेटल की पिन ही नहीं है। तो तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा कनेक्ट कैसे हो रहे हैं, मतलब चल कैसे रहे हैं। यहाँ पे हमारे को keyboard के अंदर ना सेंसर मिलता है, और जैसे हम इसकी की को प्रेस करते हैं ना और बीच वाला जो पोर्शन है वो नीचे तक पहुंचता है, तो वो सेंसर डिटेक्ट कर लेता है और तब जाकर हमारी की चलती है। इसलिए इसकी रिस्पॉन्सिवनेस भी ज्यादा होती है, प्लस हमारी ड्यूरेबल भी रहती है, चीजें जल्दी से खराब भी नहीं होती। और जैसे कि स्विच मैंने आपको निकाल के दिखाया, ये keyboard स्वैपेबल Switches के साथ आता है। आप चाहो तो कभी भी स्विच चेंज कर सकते हो, blue से red में शिफ्ट करना है, red से brown में करना है, और या कोई आपका स्विच पर्टिकुलरली खराब हो गया तो पूरा keyboard बदलने की जरूरत नहीं है, आप स्विच मंगाओ और स्विच चेंज कर सकते हो। इनकी वेबसाइट पर Switches आपको मिल जाएंगे वन फिफ्टी रुपीज के ट्वेंटी Switches के आसपास मिल जाते हैं, तो इतने कोई महंगे भी नहीं है। और भाई अगर तकनीकी बातें करते हैं तो अगर Wireless वाला आप बाय करते हो उसके अंदर आपको ट्राई मोड कनेक्टिविटी मिलती है, यानी कि आप वायरलेसली इसकी डोंगल के थ्रू भी कनेक्ट कर सकते हो। ब्लूटूथ के ऑप्शन भी यहाँ पे हमारे को मिलते हैं, प्लस Wired वाला ऑप्शन तो मिलता ही है, Wireless वाले की बात कर रहा हूं। और अगर आप Wired लेते हो तो Wired ही कनेक्ट होगा, वो समझदारी वाली बात है। एंड जो ब्लूटूथ वाला सीन है ना Wireless keyboard के अंदर, भाई तीन डिवाइसेस के साथ ही कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो क्यू डब्ल्यू ए आर टी पर डिफरेंट मोड्स है, एफ एन के साथ कॉम्बिनेशन में आप इनको चेंज कर सकते हो। तीन ब्लूटूथ मोड हो गए, एक Wired हो गया और एक हमारा आर एफ वाला हो गया, जो हमारा Wireless वाला मोड होता है। और भाई ये keyboard आता है वन थाउजेंड हर्ट्ज के पोलिंग रेट के साथ, यानी कि जो आपकी लेटेंसी है वो हमारे को पोलिंग रेट से पता लगती है, यानी कि इधर से की आपकी दबेगी और आपके सिस्टम तक तुरंत रिस्पॉन्स पहुंच जाएगा, तो gaming में कोई दिक्कत नहीं है। एंड भाई जैसे कि gaming keyboard है अपना, तो लाइटें होनी बहुत जरूरी है, उससे हमारे को मिलता है फुल एफपीएस।
मतलब रियलिटी में मिले नहीं मिले, पर दिल को सुकून बहुत मिलता है एफपीएस वाला। एंड यहाँ पे भाई keyboard की लाइटिंग बहुत बढ़िया है। अगर हम पास के कोई भी Cosmic Byte के keyboard से कंपेयर करते हैं ना, यहाँ पे लाइटिंग काफी क्लीन है, मतलब हमारे को पास थ्रू लाइटिंग मिलती है एंड लाइटिंग काफी ज्यादा ब्राइट भी है, तो keyboard के अंदर भी अच्छा सा वो इफेक्ट क्रिएट करती है। तो यहाँ पे लाइटिंग के मामले में कोई इशू नहीं है। और यहाँ पे लाइटिंग की ब्राइटनेस भी चेंज कर सकते हैं F N plus arrow down और एरो अप से। और यहाँ पे हमारे को डिफरेंट इफेक्ट्स मिल जाते हैं keyboard के ऊपर। F N plus I N S की से हमारे को डिफरेंट इफेक्ट्स मिलते हैं और F N plus delete की से हमारे को डिफरेंट कलर मिलता है उसी इफेक्ट के ऊपर। और एफ एन प्लस एंड की से हम इसकी लाइटिंग को ऑफ भी कर सकते हैं। और भाई ये तो सारे प्रीसेट्स हो गए, और लाइटिंग सिर्फ प्रीसेट्स तक ही नहीं है, पर की RGB का सपोर्ट भी है। अपने हिसाब से कुछ कस्टमाइज लाइट बनानी है, कुछ अल्फाबेट की लाइट बनानी है तो इसके सॉफ्टवेयर में जाके आप कर पाओगे। Software Support भी हमारे को इसके अंदर मिलता है। तो यहाँ पे हमारे को कुछ ऐसा सॉफ्टवेयर मिल जाता है। यहाँ पे हमारा keyboard बन के आ रहा है। पहले आपको मिल जाएगी की कस्टमाइजेशन। भाई सारी कीज आप कस्टमाइज कर सकते हो। फॉर एग्जांपल फाइव की के ऊपर आपको कोई कैरेक्टर लगाना है, डेकोरेशन लगानी है, फंक्शन की लगानी है या कीपैड का नंबर लगाना है, यहाँ पे एक एक की को आप कस्टमाइज कर पाओगे। एंड उसके अलावा डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन बनानी है तो यहाँ से आप बना भी सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आ जाता है मैक्रो वाला हिसाब किताब, कोई भी एक्शन देना है, कोई भी शॉर्टकट देना है की के ऊपर या मल्टीपल कीज के ऊपर, वो आप यहाँ पे दे सकते हो। Then lighting वाला हिसाब किताब मिल जाएगा। भाई ये तो आगे सारे लाइट इफेक्ट जो आप keyboard से भी चेंज कर सकते हो और आप यहाँ पे सॉफ्टवेयर से भी चेंज कर सकते हो। Then यहाँ पे आता है की लाइट कस्टमाइजेशन। यहाँ पे आप डिफरेंट कस्टमाइजेशन कर पाओगे। जैसे इस वाले एरिया को आपने सेलेक्ट करा और यहाँ पे blue कलर कर दिया, इस वाले एरिया को आप सेलेक्ट करोगे यहाँ पे ग्रीन कलर कर दिया, तो ये पर की RGB आपको मिलेगी। इवन सिंगल सिंगल की का कलर भी आप चेंज कर पाओगे यहाँ पे सेलेक्ट करके। उसके अलावा यहाँ पे हमारे को म्यूजिक का टैब भी मिल जाता है, जिसमें हमारी keyboard की लाइट म्यूजिक के हिसाब से रिएक्ट करेगी। कौन सा सोर्स है आप यहाँ पे सेलेक्ट कर दो, गाने चल रहे हैं जिस भी सोर्स पे, और कैसा विजुअलाइजेशन चाहिए। बहुत सारे मोड्स यहाँ पे हैं, जैसे रेनबो हम सेलेक्ट कर देते हैं और बैकग्राउंड का मोड भी आप सेलेक्ट कर पाओगे, कैसा मोड, जैसे व्हाइट सेलेक्ट कर दिया तो व्हाइट हो जाता है। तो जैसे हम यहाँ पे म्यूजिक प्ले करते हैं बैकग्राउंड में, उसी हिसाब से हमारी लाइट्स रिएक्ट करती है। ये मेरे को चीज भाई बहुत सही लगी। और भाई जैसे कि Wireless डिवाइस है तो Battery बैकअप मैटर करता है। इसके अंदर थ्री थाउजेंड एमएएच की Battery है, सेवन टू फोर्टीन डेज का बैकअप आपको मिल जाएगा depending upon your usage. Light के साथ यूज कर रहे हो, ब्लूटूथ मोड पे यूज कर रहे हो, डोंगल के थ्रू यूज कर रहे हो, डोंगल के थ्रू सबसे ज्यादा Battery यूज होती है, प्लस साथ में अगर आप RGB के नशे भी कर लेते हो तो सात से पंद्रह दिन के आसपास, जो कि सही है। And now talking about the experience, तो Experience देखो वैसा ही मिलता है जैसे हमारे को पांच हजार से नीचे नीचे कोई भी keyboard के साथ मिलेगा। मतलब यहाँ पे एलिवेटेड डिजाइन है, एर्गोनॉमिकली अच्छा है। यहाँ पे हमारे को एलिवेशन के लिए क्लिप्स भी मिल जाते हैं, अपने अकॉर्डिंग हम एडजस्ट कर सकते हैं। मेरे को gaming के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। इवन अगर हम डॉक्यूमेंट वाले काम करते हैं, टाइपिंग वगैरह करते हैं, उसके अंदर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। सिर्फ एक चीज को लेके ये वाले Switches बहुत लाउड है। अगर blue वालों की बात करूं, आवाज सुनो आपको एक बार, मतलब एक तो खटखट टाइप की आवाज होती है, इसमें खचक खचक टाइप की आवाज है, थोड़ी एक्स्ट्रा लाउड है। तो अगर आपको ज्यादा लाउडनेस पसंद नहीं है तो blue वाले मैं आपको रेकमेंड नहीं करूंगा, आप red या brown के लिए जाना। तो भाई ये था इनका पूरा review Cosmic Byte Trinity gaming keyboard का। और जहां तक मुझे लगता है तुम्हारे दिमाग में आ गया होगा, ये थर्टी फोर हंड्रेड रुपीज में जो Wired वाला है वो तो भाई बहुत हायर साइड है। मतलब इनका फायरफ्लाई भी आता है two thousand twenty five hundred के आसपास। भाई यहाँ पे मेजर डिफरेंस है optical switches का। इस प्राइस पॉइंट पे इस टाइम पे इंडिया में कोई भी ब्रांड optical switches के साथ gaming keyboard नहीं सेल कर रहा। जैसे कि मैंने आपको Intro में बताया था, एक रेजर का keyboard है जो सिक्सटी फाइव हंड्रेड सेवन थाउजेंड के आसपास में है। उसके अलावा कंपटीशन में तो कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पे यही एक मेजर डिफरेंस है। और ऑप्टिकल में क्या क्या फायदे आपको हैं वो मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया। एंड जिसका Wireless वाला है ना वो मेरे को ज्यादा वैल्यू फॉर मनी लगा, क्योंकि फोर थाउजेंड फोर्टी फाइव हंड्रेड में यूजुअली इस टाइप के कीबोर्ड्स मिलते हैं और ये सारी चीजों के साथ फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज में optical switches के साथ आ रहा है। बाकी आपके क्या थॉट्स हैं इन कीबोर्ड्स के बारे में मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। एंड इस प्राइस पॉइंट के आसपास आप कौन सा keyboard यूज कर रहे हो, किसका रिव्यू चाहते हो, सब कमेंट सेक्शन में भर देना, हम आपकी डिमांड मतलब फुल पूरी कर देंगे। पसंद आई वीडियो लाइक मार देना, पहली बार सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।